नमस्कार दोस्तों, Raj Singh Nursery में आपका स्वागत है। आप कैसे हैं? आप सभी ठीक होंगे और अगर आप प्रकृति से जुड़े हैं तो बहुत ही खुश और स्वस्थ होंगे, खुशहाल होंगे। दोस्तों, आज हम जो वीडियो बना रहे हैं, पान के पौधे की वीडियो बनाएंगे हम। और पान को कैसे आप लगा सकते हैं, कैसे इसकी कलम बना के आप इसकी संख्या बढ़ा सकते हैं, क्योंकि कई भाई बहनों ने बार बार बोला है कि आप पान के बारे में बताएं। पान पान का पौधा लगाना बिल्कुल आसान तरीका है, बहुत आसान तरीका है, इसमें ज़्यादा नहीं कुछ करना। जैसे कि मान के चलिए, देखिए ये ये देखिए, ये छः इंची गमले में आप देख रहे हो, ये छः इंची गमला है, बांस की ये लगा रखी है और ये कितना अच्छा भाग रहा है। आपने क्या करना है, दो मिनट मिट्टी, बढ़िया मिट्टी ले ले, कोई इसमें केमिकल ना डालें, गोबर की खाद भी ज़्यादा ना डालें, नॉर्मल दो मिनट मिट्टी। जब इसकी आप कलम लगाते हो तो खाद बिल्कुल मत डालें, नॉर्मल मिट्टी। देखिए जैसे मैंने ये ले रखी है नॉर्मल मिट्टी, ये मैंने चार गमले ले लिए, छः इंची गमले। इनमें मैंने ये मेरे पास बहुत भरे हुए हैं nursery में, चार गमले उठा के लेके आया और शाम को हमने पानी दिया था। देखिए गिल्ले भी हैं ये, ये देखिए। अब जैसे कि ये है, ये हमारा छः इंची गमले में देखिए कितनी शानदार बेल बन गई है। और ये अभी देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये कोई इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि paan ki bel आसानी से लग जाती है। ये देखिए, और अगर आप इस पर मोस्टिक लगा देते हो ना तो ये बहुत शानदार चलती है। ये बांस का सहारा तो हमने ऐसे ही दे रखा है, ये देखिए, ये देख रहे हो, इसको आप निकाल दो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर इस पर मोस्टिक लगा देते तो ये और भी बढ़ता है। ये देखिए, ये देखिए, paan ki bel की आपने क्या करनी है, ये देखिए, इसमें दो आंखें काटनी है आपने, देख रहे हो ये, और जड़ें इसमें कुल मिला के ऑटोमेटिक होती है, देख रहे हो, हर गांठ पे इसमें जड़ें सी जड़ें ही नजर आ जाएंगी, देख रहे हो। ये लगाने से पहले आपका पौधा तैयार है, देख रहे हो, ये गांठ है, देखो जड़ें देख रहे हो, ऐसे काटिए, ये ये देखिए, ये काट दिया हमने। इसमें कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है, रूटेक्स वगैरह। और ये आपने गमले के बीच में ऐसे रखिए, ये देखिए, ऐसे दबाइए इसको, इसको ज़ोर से दबाइए, ये दबा दिया आसानी से। देखो इसमें कुछ नहीं लगाना। ये फिर हम दूसरी कलम लेते हैं, छोटी छोटी इसकी कलम भी लग जाती हैं। आपने सिर्फ दो आंख काटनी है, ये देख रहे हो, ये दो है, देख रहे हो, एक ये ऊपर रहेगी, एक एक नीचे दबाओ, एक एक को ऐसे देखिए, ऐसे करके ऐसे दबा दो आप। ज़्यादा बड़ी इसकी कटिंग ना लें, ज़्यादा बड़ी कटिंग लेने की कोई ज़रूरत नहीं। इसकी दो आंखें ले लो आप, एक नीचे दबा दो और एक पत्ता आने के लिए ऊपर छोड़ दो। इसकी डंडी बड़ी हार्ड होती है, ये देखिए, एक नीचे दबाइए आप। मिट्टी में खाद ज़्यादा ना मिलाएं, बिल्कुल भी ज़्यादा खाद मिलाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, अब हम इसको यहाँ से काटेंगे। ये देखिए, इसको हटाते रहो, इसमें पत्ते नहीं आएंगे। अब ये देखिए, पान का पत्ता आसानी से लग जाता है, बहुत शानदार बनता है ये, और ये आपका बहुत अच्छा पौधा तैयार हो जाएगा। और ये इसमें ही पत्ते आ जाएंगे, इस कलम में ही पत्ते आ जाएंगे। ये देखिए, ये हमने देखिए आठ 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 गमले लगा दिए हमने। आपने क्या करना है, इनको लगाने के बाद ऐसे पानी भर दो, ऐसे पानी भरो तसल्ली से, आराम से ऐसे पानी भरिए धीरे धीरे। एक गांठ को नीचे दबाइए, एक को ऊपर रखिए, तो वहाँ उसमें आराम से नीचे वाली जड़ बनेगी और ऊपर वाले में पत्ता निकल निकल के आराम से आपकी बेल तैयार हो जाएगी। मिट्टी इसकी सूखती रहे, पानी डालें, खाद ज़्यादा ना डालें बिल्कुल भी। पान का पौधा लगाने के बाद आपने इसको धूप में बिल्कुल भी नहीं रखना है, इसको छाया में रखना है। जब तक इसकी बेल ना चल पड़े जब तक आप इसको छाया में रखिए, इसको तेज़ धूप में ना लग रखें। अगर धूप में रखोगे तो आपकी बेल बिल्कुल नहीं चलेगी। और आसानी से आप इसको देख देख के जैसे मिट्टी सूखे ऐसे पानी डालते रहो। ये देखिए पूरा पानी सोख लिया है। अब इनको आपने क्या करना है, जब मिट्टी सूखे जब पानी देना है और छाया में रखिए। और ज़्यादातर बारिश के दिनों में ज़्यादा कलम लगती है। अगर धूप में रखोगे तो आपकी कलम लगेगी नहीं। आपने क्या करना, अगर आपके पास नेट वगैरह है तो वहाँ रखिए, और धूप में रखने से ये जल जाएगा। ये देखिए इसका पानी, और गमले का अगर आप गमले में लगा रहे हो तो गमले में से नीचे से पानी निकलना चाहिए। अगर आपका सुराग बंद है, गीला गीला रहेगा तो गिल्ली मिट्टी रहेगी, उसमें भी इसकी जड़ें आएंगी ज़रूर, सड़ जाएंगी। पौधा जिसमें आप कलम लगाते हो उस गमले का पानी तुरंत बाहर निकल जाना चाहिए। देख रहे हो जैसे हमारे गमलों ने सोख लिया।
ऐसे। और आप paan ki bel आराम से लगा सकते हैं, ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, और हम यहाँ इसको यहीं रखेंगे, ये हमारे यहाँ छाया है, ये ऐसे रख देंगे। देखिए नेट में ये देखिए, ये रख दिया हमने। तो पान के पौधे में दोस्तों ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इसकी कलम लगाने का कोई भी समय नहीं है, आप किसी भी मौसम में लगा सकते हैं। इसका बस क्या है, अगर आप गर्मी में लगा रहे हैं तो इसको छाया में रखिए, पानी का ध्यान रखिए, मिट्टी सूखे तो पानी देती रहिए, गीली गीली रखिए थोड़ी, आपकी paan ki bel आसानी से लग जाएगी। और ये देखिए छः छः इंची गमलों में कितनी बड़ी हो जाती है। और अगर आप इसको अच्छा सुंदर बनाना चाहते हैं तो मनी प्लांट की तरह आप मोस्टिक लगाइए, और मोस्टिक के साथ साथ ये बहुत शानदार चलेगी। paan ki bel आसानी से लग जाती है और जिस भी रूप में आपने इसको प्रयोग करना है आप आसानी से प्रयोग कर सकते हैं। और ये परमानेंट पौधा है, गर्मी सर्दी बरसात तीनों मौसम में ये हरा भरा रहता है। और इसमें ऐसा कुछ मत करिए। ये देखिए, ये जो कलम लगाई है इसमें पत्ते आ जाएंगे, देख रहे हो। इसमें तीन गांठें थी, हमने दो नीचे दबा दी, एक ऊपर छोड़ दी। ये देखिए, अब ये है हमारे, हम, हमारे पास यहाँ नेट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सूर्य उधर से जाएगा, हमारा शीशम का पेड़ नीचे कड़ी पत्ते का यहाँ छाया रहती है, हमारे पौधे यहीं रखे रहते हैं। और ये देखिए, इस अब यहाँ भी पत्ते आ जाएंगे, जो मैंने छोड़ा है ना, यहाँ भी पत्ते आ जाएंगे, देख रहे हो। ये मैं यहाँ रख देता हूँ। ये देखिए, तो पान का पौधा आप आसानी से घर में तैयार कर सकते हैं। इसमें ऐसा कुछ नहीं है, डीएपी वगैरह केमिकल मत डालिए इसमें, नॉर्मल खाद मिट्टी में लगाइए, आसानी से चल जाएगा। और ये तो आप पान का पौधा आसानी से लगा सकते हैं और इसकी संख्या आसानी से बढ़ जाती है। मिट्टी सूखे पानी देती रहिए, धूप से बचाइए। और दोस्तों पान का पौधा मनी प्लांट की तरह है, इसमें ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। एक गांठ नीचे दबाइए, दूसरी गांठ को ऊपर रखिए, आराम से वहाँ पत्ते निकले आएंगे। आप पान का पौधा लेके आते हैं, आपने पान का पौधा धूप में नहीं रखना है। पान के पौधे को आप जैसे मनी प्लांट को रखते हैं ऐसे छाया में रखिए, वहाँ आसानी से चलेगा। अगर आपने इसकी बेल ऐसे बनानी है, अगर बेल को वैसे फैलाओगे इतनी ग्रोथ नहीं करेगी, अगर आप मोस्टिक के साथ चिपकाओगे ना तो ये बिल्कुल उसमें मनी प्लांट की तरह इसकी जड़ें घुसेगी और बहुत सुंदर बनेगा। इसकी केयर करने का ये तरीका है। अगर आप इसकी ऐसे बेल, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मान के चलो, ये देखिए, ये आप गमली लिया है Nursery से, अगर आपने ये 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 लगा दी, इसमें इतनी शानदार बेल नहीं लगेगी। और इसी की जगह आप मनी प्लांट की तरह मोस्टिक लगाओगे ना तो ये जड़ें उसमें जाएंगी और ये ग्रोथ करेगा और ऐसे भर जाएगा, बहुत शानदार लगेगा। देखिए ये तो हमने ऐसे बेचने के लिए लगा रखा है। आप पान का पौधा लेके आते हैं, आपने उसमें अगर मोस्टिक नहीं लगाया तो आप उसमें मोस्टिक लगाइए, मोस्टिक लगा के आप उसको मनी प्लांट की तरह चिपका के रस्सी से बांधिए और बहुत शानदार बनेगा। नर्सरियों में आपको ये ऐसे मिलेगा, तो इसको हटा के आप मोस्टिक लगाइए। और दोस्तों इसको नेट के नीचे रखोगे तो वहाँ थोड़ी उमस बन जाती है, नेट के नीचे उमस बन जाती है। अगर आपके पास पेड़ वगैरह हैं, आपकी गैलरी में ज़्यादा पूरा दिन छाया रहती है, वहाँ इसको रखोगे ना तो इसकी हरियाली ज़्यादा बनेगी। नेट के नीचे थोड़ी उमस बन जाती है।
तो आप पान का पौधा और आसानी से लगा सकते हैं। और आपके बालकनी में, आपके बगीचे में मनी प्लांट के पौधे रखें या कोई एरिका पाम वगैरह रखें, उन पौधों में रखिए तो ये आसानी से चलेगा। और आप मोस्टिक पर पानी डालते रहिए, नमी मिलेगी तो मनी प्लांट की तरह भागता है। पान का पौधा आसानी से तो कलम लग जाती है और आसानी से चल जाता है। और इसको जब ये काफ़ी पुराना हो जाता है तो वही काम मनी प्लांट की तरह आप इसकी रिपोर्टिंग कर सकते हैं। ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और ये बहुत शानदार बनेगा। जितनी लंबी बेल बनाओगे उतना लंबा मोस्टिक लगा दो और आप इसको हरियाली जब देख पाओगे, आप इसको अपनी गैलरी में पौधों के आसपास रखोगे। ज़्यादा प्रॉपर धूप में मत रखिए। अगर छत पर रख दोगे खुले ओपन में तो ये भी बिल्कुल सूख जाएगा, इसके पत्ते किनारे किनारे से सूख जाएंगे। इसको आप छाया में रखिए। और इसको ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल खाद डालिए, वो भी चार पाँच महीने में डालिए। ये पानी इसको नमी पानी डालते रहिए, मिट्टी सूखी गीला रखिए, आसानी से पान का पौधा चल जाएगा। एक ये मनी प्लांट की तरह है। सबसे ज़्यादा बड़ी बात यह है कि इसको छाया चाहिए, छाया में ये हरा भरा रहता है, जैसे मनी प्लांट रहता है। इसको धूप में रखोगे तो ये सूख जाता है, छाया में रखोगे तो हरा भरा रहता है। इसलिए मैंने जो कलम लगाई उनको भी मैं छाया में रखूँगा और जो ये पौधा है इसको भी हम छाया में रखेंगे। और ये हमारी ना तीस पैंतीस दिन में ये जड़ें आराम से निकल के चल पड़ेंगे पौधे। पान के पौधे की कलम आसानी से लग जाती है। और अगर आपने पान के पौधे को चलाना है तो इस तरह से चला सकते हैं। जैसे छः इंची गमला है तो आप इसको दस बारह इंची में लगाइए, तीन चार फुट का मोस्टिक लगाइए, पान का पौधा बहुत शानदार चलेगा। और ऐसा इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, मिट्टी सूखे पानी देते रहिए। और ये देखिए मैंने ये लगा दिया है, तो आप ऐसे पान के पौधे की संख्या बढ़ा सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों, पान तो चलो हमने बता दिए, बिल्कुल मनी प्लांट की तरह तोड़ तोड़ के लगाइए आप, एक गांठ नीचे दबाइए, एक ऊपर छोड़िए तो पत्ते आ जाएंगे। और ये देखिए, आप कहते हो ना हमारे, आप कहते हो अमरूद नहीं आते, ये डालो वो डालो, आप देख रहे हो सात इंची थैली है, सात इंची थैली में कितना फूल आया हुआ है। समय पर हर चीज़ फूल देती है, इसमें कुछ नहीं डाला है हमने, आप देख सकते हो, देख रहे हो फूलों से भरा हुआ है और सारे फूल रुकेंगे इसमें। आपने क्या करना है, नॉर्मल खाद मिट्टी रखिए, ज़्यादा केमिकल मत डालिए, समय पर हर चीज़ फल फूल देगी। देख रहे हो सात इंची थैली में कम से कम दस पंद्रह फूल आए हुए हैं। और गमले में आप खाद ज़्यादा डाल डाल के, केमिकल डाल डाल के अपने पौधों को ख़राब कर लेते हैं। छोटी छोटी थैलियों में हम इनमें कुछ नहीं डालते, तो आसानी से आप ये काम कर सकते हैं। पौधों को केमिकल से बचाइए। और ये देखिए दोस्तों, बहुत शानदार चीज़ दिखाऊंगा मैं आपको। देखिए इसको प्रकृति कहते हैं और नेचुरल काम है ये। देख रहे हो, दीवार से दो फुट दूरी पे हमारा पौधा, दीवार से दो फुट दूरी पे है। इसमें ना हम कभी खाद नहीं डालते, कभी भी खाद नहीं डालते, कभी भी। मिट्टी सूखे ना या इन पौधों में और पानी देते। इसमें आप अनार देख सकते हो, इसकी ब्रांच कैसे झुक गई, देख रहे हो, इसमें इतना अनार लग गया है ना, आप ध्यान से देख सकते हो, इस ये झुक गया है बीच से, देख सकते हो आप।
कहते हैं ना ये डालो वो डालो अनार में, ये देखिए दीवार से सूखा पड़ा है। और एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए भरोसा करिए एक मिनट, ये देखिए इसमें हम कुछ नहीं डालते, हर साल इतने अनार देता है ना, देखो ना इसमें गड्ढा है ना कुछ है, देख रहे हो, ये देखो सूखा पड़ा है। पेड़ जितना पुराना होगा उतना ही फल फूल देगा, ऐसा कुछ इनमें हम नहीं, नहीं डालते। इसमें देख रहे हो भरा पड़ा है अनारों से, खूब लगेंगे खूब पकेंगे। और ये जुलाई अगस्त में पक के फटते हैं, जब हम इनको छेड़ते हैं, हम इनको तोड़ते नहीं, कुछ गिलहरी भी खा जाती है। ये देखिए, ये देख रहे हो अनार के नीचे हमारा शहद कहाँ लगा हुआ है, कितना शानदार बन गया है। छत्ता ना बनाया वहाँ बन गया है। ये देसी शहद की मक्खियाँ हैं, कैसे शानदार। आप ऐसे पान का पौधा ऐसे आप अपने पौधे लगा सकते हैं। इनको ज़्यादा कुछ केमिकल मत डालिए और इनको चलने दीजिए। जितने फल फूल के पौधे पुराने होंगे उतना इस समय पर फूल रहेगा। फूल आएंगे झड़ेंगे जब वो उनकी वो पुराने नहीं होते जब तक, और फिर आसानी से फूल भी रुकेगा, फल भी आएगा। और पान का पौधा आप अपने घर में लगाइए, बहुत लक्की पौधा होता है। आप इसको पूजा पाठ में भी यूज़ करते हैं और ये हरा भरा रहता है। मनी प्लांट की तरह है पान का पौधा, छाया में रखिए और अपने पान के पौधे को हरा भरा रखिए। नमस्कार, जय हिंद।